गुड मॉर्निंग बच्चों। लास्ट क्लास में हमने सिस्टम ऑफ लीनियर इक्वेशंस की बात की थी, जो कि a one x plus b one y equal to c one, a two x plus b two y equal to c two की फॉर्म में होता है। इसका सॉल्यूशन की जो फॉर्म होती है वो होती है x one comma y one. कोई भी सॉल्यूशन इस फॉर्म का होता है, इसका मतलब जो फर्स्ट वैल्यू होती है, सपोज मैं लिखूँ टू कॉमा थ्री, इसका मतलब x इक्वल टू टू है और y इक्वल टू थ्री है। ये ऑर्डर प्लीज़ याद रखिए। सिस्टम ऑफ इक्वेशन के लिए तीन पॉसिबिलिटीज़ हैं। आइदर आपको यूनिक सॉल्यूशन मिलेगा, Graphically समझें तो दो लाइंस हैं जो एक पॉइंट पे इंटरसेक्ट कर रही हैं, या फिर आपको कोई भी सॉल्यूशन नहीं मिलेगा अगर दोनों लाइन पैरेलल हैं, या आपको इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस मिलेंगे अगर दोनों लाइन सेम है एज it is. लेकिन ये संभव नहीं है कि आपको एक से ज़्यादा सॉल्यूशन मिले और फाइनाइट मिले। दो स्ट्रेट लाइन या तो एक पॉइंट पे टकराएंगी या नहीं टकराएंगी, या इनफाइनाइटली मैनी पॉइंट्स पे ही टकराएंगी। तो आज हम देखेंगे कि हम सिस्टम ऑफ इक्वेशंस को Graphically कैसे सॉल्व कर सकते हैं। Graphically की अपनी लिमिटेशंस है, वो भी डिस्कस करेंगे। पहले एक क्वेश्चन देखते हैं। X plus three y equal to six, two x minus three y equal to twelve. सबसे पहली चीज़ है कि हम Graphically इन इक्वेशंस को ड्रॉ करें, क्योंकि हम पहले ही डिस्कस कर चुके हैं ये लीनियर, ये स्ट्रेट लाइन को रिप्रेजेंट करती हैं, इसलिए ड्रॉ करने के लिए हमें कुछ पॉइंट्स चाहिए। सबसे पहले मान लीजिए हम चालू करते हैं x plus three y equal to six. अगर मैं y को ज़ीरो लेता हूँ इस इक्वेशन में तो x की वैल्यू हो गई सिक्स, मतलब मेरा एक पॉइंट हो गया सिक्स कोमा जीरो पहली लाइन के लिए। और अगर मैं x को ज़ीरो लेता हूँ तो three y equal to six जो देगा y इक्वल टू टू, तो दूसरा पॉइंट हो गया जीरो कोमा टू। ठीक है, इसी तरह दूसरी लाइन भी लिख लीजिए और पॉइंट्स निकाल लीजिए। Two x minus three y equal to twelve, y को अगर मैं ज़ीरो लेता हूँ तो two x equal to twelve जो आपको देगा x इक्वल टू सिक्स। और अगर आप x इक्वल टू ज़ीरो लेते हैं तो minus three y equal to twelve जो आपको देगा y equal to minus four. यहाँ से आपको पॉइंट मिला सिक्स कोमा जीरो, यहाँ से आपको पॉइंट मिला जीरो कोमा माइनस फोर। दोनों लाइंस के आपको दो दो पॉइंट बहुत इजीली आइडेंटिफाई हो गए। आप x की अदर वैल्यूज़, y की अदर वैल्यूज़ लेके भी पॉइंट्स आइडेंटिफाई कर सकते हैं, लेकिन सबसे आसान तरीका यही है। ठीक है, अब आपको x axis और y axis ड्रॉ करनी है।
जो हॉरिजॉन्टल लाइन होती है, आप स्केल से ड्रॉ कीजिए, इसको हम बोलते हैं एक्स एक्सिस, इसको बोलते हैं हम वाई एक्सिस। स्टैंडर्ड तरीका ये है कि इक्वल डिस्टेंस पे हम पॉइंट्स मार्क कर लीजिए, जैसे कि आपकी रिक्वायरमेंट है। इनको बोल दीजिए one two three four five six seven so on. Left hand side पे जो पॉइंट्स आएंगे वो होंगे minus one, minus two, minus three, minus four, so on, जैसे कि नंबर लाइन पे होता है। और इसी तरह आपके पास एक वर्टिकल नंबर लाइन भी है। कोशिश कीजिए दोनों तरफ जो डिस्टेंस वन चाहे एक्स एक्सिस पे है चाहे वाई एक्सिस पे है वो बराबर हो। जो एक्स एक्सिस के ऊपर के पॉइंट्स वाई एक्सिस पे आएंगे उनको हम one two three four positive लेते हैं, जो नीचे की तरफ आएंगे उनको हम नेगेटिव लेते हैं। ठीक है, अब देखिए अगर आपको लाइन कंसीडर करनी है x plus three y equal to six, तो इस पे पॉइंट है six zero zero two. Six कहाँ पे? ये आपका सिक्स है, और जीरो इस पूरी लाइन पे वाई जीरो है, इस पूरी लाइन पे एक्स जीरो है, क्योंकि आगे बढ़ेंगे तो वाई वन है, वाई टू है, सो ऑन है। तो पहला पॉइंट आपका हो गया सिक्स कॉमा जीरो, मार्क कर लीजिए। ठीक है, दूसरा पॉइंट है जीरो कॉमा टू। अब आपको जीरो मतलब x equal to zero line पे और टू, ये दोनों पॉइंट्स हैं। इन दोनों पॉइंट्स को स्केल की मदद से जोड़ दीजिए। यहाँ क्योंकि मैं स्केल का इस्तेमाल नहीं कर सकता तो बहुत परफेक्ट लाइन नहीं आएगी, लेकिन आप बिल्कुल परफेक्ट लाइन ड्रॉ कर सकते हैं। इस लाइन को आप बोल दीजिए x plus three y equal to six. ठीक है, इसी तरह आपको दूसरी लाइन ड्रॉ करनी है। दूसरी लाइन है two x minus three y equal to twelve, point है सिक्स कॉमा जीरो, तो अब six comma zero same point, और दूसरा पॉइंट है जीरो कॉमा माइनस फोर, मतलब वाई एक्सिस पे आपको माइनस फोर आइडेंटिफाई करना है। फिर से आप इन दोनों पॉइंट्स को जोड़ दीजिए और ये लाइन आपकी कहलाएगी two x minus three y equal to twelve. ठीक है, अब दोनों लाइंस आपको मिल गई हैं। अब वो किस पॉइंट पे इंटरसेक्ट हो रही हैं, सिक्स कॉमा जीरो पे, इसलिए Graphically आपने पता किया कि यूनिक सॉल्यूशन एग्जिस्ट करता है और वो सॉल्यूशन है सिक्स कोमा ज़ीरो, जिसका मतलब है कि x equal to six और y equal to zero. बहुत ही आसान। सिमिलर क्वेश्चन आपको ट्राई कीजिए। Y equal to two x minus two, y equal to four x minus four. Same वही तरीका आजमाएंगे। जब हम y, आपके पास दो लाइन है, एक y equal to two x minus two, एक y equal to four x minus four. ठीक है, सब्सटीट्यूट कर दीजिए। Y equal to zero आपको देगा two x minus two equal to zero, minus two को दूसरे साइड ले जाइए, वहाँ से आपको मिलेगा x equal to one. तो एक पॉइंट हो गया वन कोमा जीरो, ऑर्डर हमेशा याद रखिए। दूसरा पॉइंट के लिए x equal to zero मान लीजिए, तो y हो गया माइनस टू। ये हो गया आपके दो पॉइंट्स। सिमिलरली ये चीज़ यहाँ ट्राई करते हैं, y equal to zero तो x equal to one मिल गया, पॉइंट हो गया one comma zero. X equal to zero अगर कंसिडर करेंगे तो y equal to minus four, point हो गया जीरो कोमा माइनस फोर। जल्दी से नंबर लाइन ड्रॉ कर लीजिए, नेक्स्ट पेज की स्पेस भी यूज़ कर सकते हैं। ये हो गया आपका एक्स एक्सिस जहाँ y हमेशा ज़ीरो होता है। ये हो गया आपका y axis जहाँ आपका x zero होता है। पहली लाइन के लिए पॉइंट है one comma zero, zero comma minus two, तो ये हो गया आपका वन कोमा जीरो और जीरो कोमा माइनस टू आ गया यहाँ पे। ठीक है, दोनों को जोड़ दीजिए। जोड़ने का सिर्फ और सिर्फ एक ही तरीका होगा कि ऐसी लाइन, स्ट्रेट लाइन जो इन दोनों पॉइंट से पास होती हो। तो ये हो गई आपकी रिक्वायर्ड लाइन। ये लाइन है आपकी two x minus two, y equal to two x minus two. Similarly अगली वाली के लिए आपके जो पॉइंट्स हैं वो हैं वन कोमा जीरो और जीरो कोमा माइनस फोर, तो ये हो गया zero comma minus four. Next line आपकी आएगी यहाँ से पास होती हुई और यहाँ से, ये हो गई y is equal to four x minus four. दोनों लाइन ड्रॉ हो गई। पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन देख लीजिए, पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वन कॉमा जीरो। फिर से यूनिक सॉल्यूशन, और सॉल्यूशन है x equal to one, y equal to zero. एक और क्वेश्चन ट्राई कर लेते हैं। Five x minus eight y plus one equal to zero, three x minus twenty four by five y plus three by five equal to zero. अगर आप सेकंड इक्वेशन देखें, आप ड्रॉ करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन ज़्यादा अच्छा आप पहले इसको सिंप्लीफाई कर लीजिए। अगर आप सिंप्लीफाई करेंगे और फाइव एल सी एम लेंगे तो ये इक्वेशन हो जाएगी fifteen x minus twenty four y plus three equal to zero. यहाँ से भी आप फिर से ड्रॉ करने की कोशिश कर सकते हैं, लेकिन एक और सिंप्लीफिकेशन पॉसिबल है क्योंकि थ्री कॉमन है। तो फर्दर सिंप्लीफाई करेंगे और थ्री से डिवाइड करेंगे तो आपको मिलेगा five x minus eight y plus one equal to zero. अब आप यहाँ ऑब्जर्व करेंगे कि दोनों इक्वेशन सेम है, इसलिए आपको मिलेंगे इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस। जो भी पॉइंट्स एक्स, अ, इस लाइन पे लाई करेंगे वो सारे इसके सॉल्यूशन होंगे। अब ये लाइन आप जल्दी से ड्रॉ कर लीजिए। अगर आप x equal to zero लेते हैं तो y हो गया one by eight, y equal to zero लेते हैं तो x हो गया माइनस वन बाय फाइव। ठीक है, तो ये आपका x equal to zero हो गया, ये y equal to zero हो गया, y equal to one by eight बहुत छोटा पॉइंट होगा। आप अगर इस पॉइंट को वन माने तो वन बाय एट कहीं यहीं होगा। माइनस वन बाय फाइव तो माइनस साइड होगा, और मान लीजिए ये पॉइंट कहाँ यहीं है, दोनों पॉइंट को ज्वाइन करते हुए लाइन ड्रॉ कर दीजिए। इस लाइन पे जो भी पॉइंट्स एग्जिस्ट करते हैं वो सारे सॉल्यूशन होंगे, इसलिए इनफाइनाइटली मैनी सॉल्यूशंस। अब अगर आप सिंप्लीफाई नहीं करते, ड्रॉ करते, लास्ट में आपको पता चलता है कि सेम लाइन है, सेम पॉइंट्स हैं, लेकिन यहीं से आप डायरेक्टली भी पता कर सकते थे।
नेक्स्ट क्वेश्चन है, आपको सिर्फ ये लाइन ड्रॉ करनी है। पहली line x equal to zero, वो तो आपको पता ही है। दूसरी है y equal to zero, वो भी आपको पता है। y equal to four, अब ये y equal to one है, ये टू है, ये थ्री है, ये फोर है, इसलिए लाइन होगी ये, ये लाइन हो गई y equal to four. Last है two x plus y equal to six, अगर x zero तो y six, अगर y zero तो x three. तो थ्री कोमा जीरो पॉइंट देख लीजिए, वन टू थ्री, और पॉइंट देख लीजिए सिक्स कोमा जीरो। तो फोर तक मार्क कर लिए थे, ये पॉइंट यहाँ मिलेगा आपको zero comma six, six comma zero नहीं, जीरो कोमा सिक्स। इन दोनों पॉइंट्स को आप जोड़ दीजिए, यहाँ से आपको रिक्वायर्ड लाइन भी मिल गई। ठीक है, कभी कभार क्वेश्चन हो सकता है कि इन चारों लाइन से जो एरिया बन रहा है, रीजन बन रहा है बाउंडेड बाय these, उसको शेड कर दीजिए। तो ये हो गया रिक्वायर्ड रीजन जो y equal to four, y equal to zero के बीच है, x equal to zero और two x plus y equal to six के बीच में है। चलिए लास्ट क्वेश्चन ट्राई करते हैं, पहले खुद ट्राई कीजिए। Two x minus y equal to four, x plus y equal to minus one. जल्दी से वैल्यूज़ निकाल लीजिए। अगर यहाँ देखेंगे तो x को जीरो रखेंगे तो y आ गया फोर, y को जीरो रखेंगे तो x आ गया माइनस टू। इसी तरीके से x को जीरो रखेंगे तो y minus one आ गया, y को जीरो रखेंगे तो x minus one आ गया। चलिए ड्रॉ कर, कर लेते हैं। जल्दी से पॉइंट्स मार्क कर लीजिए। One two three four five, one two three four, minus one minus two minus three minus four. अब देखिए किन किन पॉइंट्स की ज़रूरत है। जीरो कोमा फोर, ठीक है, तो ये हो गया आपका ज़ीरो कॉमा फोर। नेक्स्ट है माइनस टू कोमा ज़ीरो, तो ये हो गया माइनस टू कोमा ज़ीरो। दोनों को जोड़ दीजिए, यहाँ से आपको एक लाइन मिल गई। फिर है point zero comma minus one, ये पॉइंट हो गया ज़ीरो कोमा माइनस वन और माइनस वन कोमा ज़ीरो, ये पॉइंट हो गया माइनस वन कोमा ज़ीरो। आपके पॉइंट्स थे x इक्वल टू ज़ीरो, आपने सब्सटीट्यूट किया तो y इक्वल टू फोर, और अगर आपने y को ज़ीरो सब्सटीट्यूट किया तो x equal to minus two. इसी तरीके से बाकी पॉइंट्स भी आपको मिल गए। अब ज़ीरो कोमा माइनस वन और माइनस वन कोमा ज़ीरो को आप ड्रॉ कर लीजिए। अब यहाँ पे जो पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन है वो डायरेक्टली विजिबल नहीं है। पहले तो क्या हो रहा था कि वो एक्स एक्सिस या वाई एक्सिस पे आ रहा था, यहाँ नहीं आ रहा है, इसलिए हमारे पास फ़िलहाल कोई तरीका नहीं है पता करने का। नेक्स्ट चैप्टर में जब हम देखेंगे कि solution of system of equation, वहाँ से ये स्ट्रेट फॉरवर्ड हो जाएगा, लेकिन यहाँ अभी हम निकालने की कोशिश कर सकते हैं। अगर हम दोनों इक्वेशन को ऐड कर दें, ये मेथड नेक्स्ट क्लास में डिटेल में डिस्कस करेंगे, तो two x plus three, two x plus x हो गया three x, y minus y zero, minus four minus one हो गया माइनस फाइव, एक्स मिल गया आपको माइनस फाइव बाई थ्री। ठीक है, अब एक्स आपको minus five by three plus y equal to minus one है, तो y आपका हो गया five by three minus one, तो टू बाई थ्री। इसलिए जो आपका ये पॉइंट है ये है माइनस फाइव बाई थ्री और टू बाई थ्री, तो ये पॉइंट ऑफ इंटरसेक्शन आ गया। एक बार हम ये देख लेंगे कि linear equation, system of linear equation कैसे सॉल्व होता है, तो इस तरह के क्वेश्चंस आप Graphically बहुत आसानी से कर पाएंगे। Thank you.